आप सोचिए कि लाखों कैंडिडेट जो है अपेयरिंग हुआ था और उसमें सीटेट अधिकतर लोग तो फेले कर गया, 12-13% तो पास ही किया है सीटेट, कि जितने भी सीटेट फेल किया है, बीएड डीएलएड फेल किया, जो अपेयरिंग कैंडिडेट थे उनको अभी से बाहर किया जाए, उनको जो है रिजल्ट में शामिल नहीं किया जाए। ठीक दोस्तों, बीपीएससी शिक्षक भर्ती में यदि आप पॉइंट फाइव से पॉइंट टू से या पॉइंट थ्री से या एक नंबर से भर्ती से बाहर हो जाते हैं और आपके कैटेगरी का पद जो है रिक्त रह जाती है, खाली चल जाती है, तब आपको कैसा लगेगा? जी हाँ दोस्तों, बहुत दुख होगा उस स्थिति में। इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं ताकि अधिक से अधिक लोगों तक आप पहुंचाएं इस वीडियो को। आपके लिए मैं आवाज़ उठा रहा हूं। ऐसा ही कुछ मामला है, इस मामला को मैं बताने वाला हूं। इससे पहले यदि आप पहली बार जुड़े हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि पुराने हैं तो इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। ठीक है, मामला क्या है कि देखिए, जब BPSC TRE का एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरा जा रहा था, अप्लाई किया जा रहा था, उस समय सीटेट या बीएड या डीएलएड के अपेयरिंग कैंडिडेट को भी इसमें मौका मिला था, उन लोग भी यहाँ पर फॉर्म भरा था। आप लोग भली भांति इससे परिचित हैं, जानते हैं। ठीक है, तो बीपीएससी इसका डाटा क्यों नहीं ले रही है कि कितने लोग फेल किया? सीटेट में आप लोग जानते हैं कि लाखों कैंडिडेट जो है अपेयरिंग हुए थे, जो सीटेट पास नहीं थे और वहाँ पे फॉर्म भर दिए थे। तो ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो BPSC TRE में अच्छा नंबर ला, लाने के बावजूद भी सीटेट फेल कर रहे हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ आप समझ रहे होंगे। डीएलएड भी फेल किए होंगे, बीएड भी कुछ फेल किए होंगे, लेकिन BPSC TRE में अच्छा अंक लाए होंगे। अब जो है बीपीएससी पीआरटी का रिजल्ट जब जारी करेगी तो उन कैंडिडेट को भी यहाँ पे शामिल कर देगी। कौन से कैंडिडेट? जो कि सीटेट फेल है लेकिन BPSC TRE पास है। सोचिए इस बात को। और जब डीवी में उन लोग जाएगा तो डीवी से वह इस बहाली से वंचित हो जाएगा क्योंकि वह सीटेट फेल कर गया है। तो जब उसका रिजल्ट दिया जाएगा यहाँ पे तो उसके समकक्ष जो पास है, सही जेन्युइन यहाँ पे स्टूडेंट है, उसको रोका जाएगा, तभी तो उसको दिया जाएगा। अगर एक नंबर भी ज़्यादा है, पॉइंट फाइव नंबर ज़्यादा है, तो उन कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा जो कि सीटेट फेल है। अब वहाँ पे वो बाहर हो जाएंगे तो एक सीट पर उसको बीपीएससी रिजल्ट देगा और उस पर बहाली भी नहीं हो पाएगा, तो वे रिक्ति तो फिर खाली चला जाएगा। क्या ये जो है चरण वाइज देंगे, चरण वाइज देंगे क्या कि ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट है, ये दूसरा मेरिट लिस्ट है, ये तीसरा मेरिट लिस्ट है, क्या ऐसा देंगे? हमको तो उम्मीद नहीं है। जितने भी कैंडिडेट पास हो रहे हैं कट ऑफ तैयार करेंगे और रिजल्ट दे देंगे। लेकिन इससे पहले बीपीएससी को चाहिए कि उन सभी कैंडिडेट का डाटा लें कि जो सीटेट फेल कर गए हैं, बी बीएड फेल कर गए हैं या तो डीएलएड फेल कर गए हैं, तो तभी तो उनको इस तरह के जब निकालेंगे रिजल्ट, कट ऑफ जारी करेंगे तो इधर जिसका एक नंबर से कम था, दो नंबर से कम था, इनको मौका मिलेगा।
और वे जो आयोग हैं जो फेल कर गए हैं सीटेट या बीएड डीएलएड, तो उनको अभी से ही बाहर कर दिया जाए, और वे डीबी में क्यों जाएंगे, है कि नहीं। तो ये डेटा बीपीएससी को लेना चाहिए, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं करने से बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनको इस भर्ती से बाहर होना पड़ेगा, नंबर भी अच्छा खासा रहने के बावजूद भी। हम शुरू में ही बोल दिए कि यदि आपको पॉइंट फाइव से अगर हटा दिया जाए, आपके कैटेगरी का सीट खाली रह जाएगा, तब आपको कैसा लगेगा, सोचिए। तो अभी बीपीएससी को चाहिए कि जितने भी सीटेट फेल किए हैं उसका डाटा वे प्राप्त करें, उसके बाद पीआरटी का रिजल्ट जारी करें, ताकि अधिक से अधिक हमारे भाई और बहनों को मौका मिले। अभी आप देखे होंगे फाइनल आंसर की आने के बाद दो नंबर, एक नंबर, तीन नंबर सभी लोगों का बहुत ज़्यादा लोगों का घटा है, तो उन लोगों को जो घट गया है नंबर, उन लोगों को इसमें फ़ायदा मिलेगा। जब ये सीटेट डीएलएड बीएलएड जो फेल किया है अपेयरिंग वाला कैंडिडेट, ये बाहर हो जाएगा, तब उनको फ़ायदा मिलेगा। मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप समझ चुके होंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। और आप लोग क्या कर सकते हैं मैं बताता हूं इस वीडियो में। आप लोग ट्यूट पे ट्यूट, अब ट्विटर को एक्स कहा जाता है, तो उसको पे जा कर के आप जो है ट्वीट कीजिए, जितना हो सके इस बात का ट्वीट कीजिए। और ट्वीट में क्या लिखना है आप ही लोग डिसाइड कीजिए और हमारे कमेंट में लिखिए, ठीक है। उसके बाद एक और प्लान बनाया जाएगा, जितने भी यूट्यूबर है बात किया जाएगा, और ये कल या परसों तक यानी पीआरटी एग्ज़ाम रिजल्ट आने से पहले ये काम करना होगा, तभी कम नंबर जिनको आ रहा है उनको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। ये बहुत बड़ा मुद्दा है और इस पर ध्यान देना चाहिए लोगों को कि जितने भी सीटेट फेल किया है, B Ed D El Ed fail किया, जो अपेयरिंग कैंडिडेट थे उनको अभी से बाहर किया जाए, उनको जो है रिजल्ट में शामिल नहीं किया जाए, ठीक है। बाकी वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। आपके लिए ये वीडियो बनाया था, मेरा नंबर कम नहीं आ रहा है भैया, आपका बहुत से लोगों को हम देखें कि दो नंबर, एक नंबर, तीन नंबर घट रहा है, उनको मौका कब मिलेगा? जब ये सब बाहर हो जाएंगे, जो फेल हुआ जो बाहर हो जाएंगे तब मौका मिलेगा, ठीक है। तो आपके लिए हम वीडियो बनाए हैं, इसको जितना हो सके शेयर कीजिए और इस बात को जो है ना आप ए, मतलब संज्ञान में लीजिए और जितना हो सके ट्वीट कीजिए, आज से ही कीजिए तो बेहतर है। जिनका कम ही नंबर है उनको भी हो सकता है सिलेक्शन यहाँ पे। आप सोचिए कि लाखों कैंडिडेट जो है अपेयरिंग हुआ था और उसमें सीटेट अधिकतर लोग तो फेले कर गया, बारह तेरह परसेंट तो पास ही किया है सीटेट, तो बारह तेरह परसेंट पास किया है और कहने का मतलब कि पचासी परसेंट से भी ज़्यादा लोग फेल किया है, तो फेल किया है सीटेट उसको तो बाहर कर देना चाहिए अभी से। बस अतुल प्रसाद जी से यही रिक्वेस्ट है। अगर इस वीडियो को कोई भी देख रहे हैं और इसमें अगर आपका विचार कुछ है, क्या क्या ये उनको हटाने के लिए कुछ ऐसा कदम उठाए हैं, आपको जानकारी है, हमको जानकारी नहीं है, तो मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।